Jai Hind दोस्तों, आप सभी Ex Servicemen का आपके अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CISF की तरफ से निकली हुई Constable फायरमैन की भर्ती के बारे में। तो इस भर्ती का यह है Official Notification जो कि आपकी स्क्रीन पे है। इस Notification के लिए आप CISF की Official Website से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। Notification बहुत लंबा है दोस्तों, 38 पेज का है, जिसकी वजह से मैंने आपके लिए एक स्लाइड जो है वो बनाकर रेडी रखी हुई है। इस स्लाइड में मैंने आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इस भर्ती के जो हैं उनके लिए कवर किया हुआ है। तो सबसे पहले हम दोस्तों बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो इस भर्ती के लिए जो दोस्तों ऑनलाइन आवेदन है वो 31 अगस्त यानी कि कल से स्टार्ट हो जाएंगे, जो कि 30 सितंबर 2024 तक रहेंगे। यानी कि तीस अग-, सॉरी, इकतीस अगस्त 2024 से 30 सितंबर 2024 के बीच में आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। डिटेल्स ऑफ Vacancies, ये है दोस्तों Vacancies की डिटेल, किस स्टेट के लिए कितनी Vacancies हैं, क्योंकि ये जो भर्ती है वो स्टेट वाइज वैकेंसी दी जाएंगी। अगर आप जैसे मान लीजिए कि आंध्र प्रदेश के रहने वाले हैं तो आंध्र प्रदेश स्टेट के लिए जितनी भी Vacancies यहाँ पर दी गई हैं उतने ही कैंडिडेट्स जो है वो आंध्र प्रदेश से सिलेक्ट होंगे। ठीक है, चलिए ये भी दोस्तों Vacancies की डिटेल्स है पूरी। तो यहाँ पर जो टोटल नंबर ऑफ Vacancies हैं वो हैं 1130, यानी कि 1130 जो है वो ऑल इंडिया में Vacancies हैं। तो Ex Servicemen के लिए जैसे कि आप जानते हैं दोस्तों कि सेंट्रल गवर्नमेंट की कोई भी जॉब है ग्रुप सी की, तो उसमें 10% जो है वो Vacancies Ex Servicemen के लिए रिजर्व रहती हैं। ठीक है, चलिए अगर आप दोस्तों एक्स रिक्रूट हैं और ट्रेनिंग के टाइम पे मेडिकल बोर्ड आउट हो चुके हैं तो भी आपको Ex Servicemen का कोटा लागू होता है, आपको ये बात पता होना चाहिए। अगर आप एक्स रिक्रूट हैं और बोर्ड आउट हो चुके हैं तो भी आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं as an ex serviceman. Okay, age relaxation and education, तो इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपको जो है वो मिनिमम ट्वेल्थ क्लास यानी कि इंटर आपको पास होना जरूरी है, 10+2 with science subject. Okay, age limit की बात करते हैं दोस्तों, 18 से 23 साल इसमें एज ली जा रही है। Ex Servicemen के लिए जो एज में रिलैक्सेशन मिलता है वो यहाँ पर लागू होगा। जैसे कि आपको पता है कि आपकी टोटल एज में से आपकी टोटल नंबर ऑफ ईयर्स यानी कि सर्विस के नंबर ऑफ ईयर्स को माइनस कर दीजिए, उसमें से 3 साल और माइनस कर दीजिए, फिर जो आपकी एज है वो 18 से 23 साल के बीच में होनी जरूरी है। ठीक है, तो अगर आपको दोस्तों एज रिलैक्सेशन से लेके कोई भी डाउट है तो एक वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां पर मैंने आपको बताया हुआ है कि एज को हम कैलकुलेट कैसे करते हैं। ठीक है, चलिए बात करते हैं दोस्तों हाउ टू अप्लाई। तो अप्लाई करने के लिए दोस्तों ये जो वेबसाइट दी गई है CISF की, इस वेबसाइट पर जाकर आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशंस आपके ऑनलाइन ही होनी चाहिए, ऑफलाइन जो है वो एप्लीकेशन या फिर किसी और मोड से एप्लीकेशन आपकी एक्सेप्ट नहीं होगी, केवल ऑनलाइन एप्लीकेशन ही आपको फिल करना है। ओके, चलिए अब बात करते हैं नंबर सॉरी मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट की, क्योंकि मैं अपनी वीडियो में आपको एक एक पॉइंट बताता हूँ, आपसे कोई भी चीज़ छुपाता नहीं हूँ। चलिए, तो ये जो पोस्ट है दोस्तों वो अभी तक टेम्परेरी बेसिस पे है, इस Notification में दिया गया है, लेकिन CISF ने खुद बोला है कि ये जो पोस्ट हैं लाइकली टू बिकम परमानेंट, यानी कि ये जो अभी पोस्ट हैं ये टेम्परेरी बेसिस पे भर्ती हो रही है, लेकिन बाद में इनको जो है वो परमानेंट किया जा सकता है। ठीक है, चलिए पीईटी यानी कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। तो अगर आप Ex Servicemen हैं दोस्तों, इस भर्ती में अप्लाई कर रहे हैं तो आपको कोई भी पीईटी देने की जरूरत नहीं है। पीईटी टेस्ट जो है वो आपका एग्जेम्प्टेड है, यानी कि आपको केवल पीएसटी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और रिटन एग्जाम में ही और मेडिकल एग्जाम को ही पास करना है। चलिए, written examination and merit list. तो दोस्तों पूरी की पीईटी, पीएसटी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अगर आप पास हो जाते हैं, फिर आपका होगा दोस्तों एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी कि सीबीटी, जिसमें दोस्तों आपसे 100 नंबर के 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसमें आपको टाइम मिलेगा 120 मिनट के मिनट का, यानी कि 2 घंटे का। इसमें दोस्तों कौन-कौन से सब्जेक्ट होंगे, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के 25 क्वेश्चन होंगे, जनरल नॉलेज एंड अवेयरनेस के 25 क्वेश्चन होंगे, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स के 25 क्वेश्चन होंगे और हिंदी या फिर इंग्लिश के 25 क्वेश्चन होंगे। ठीक है, इसके बाद में दोस्तों आपकी बनेगी merit list. After completion of PET, PST, DB, written examination and medical examination, फिर आपके state wise and category wise जो है वो मेरिट लिस्ट बनेगी। मेरिट में आपका नाम आता है तो आप इस भर्ती में जो है वो पास हो जाएंगे और आप अपनी ट्रेनिंग को जा सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक और वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, Jai Hind, जय भारत।